हेलो एवरीवन, आज की इस video में आप सीखेंगे Photoshop में Font install कैसे करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे लैपटॉप में अभी पॉपिंस नाम का कोई भी Font install नहीं है। जैसा कि चलिए मैं आपको P से दिखा देता हूँ, यहाँ पे कोई भी, तो यहाँ पे देख सकते हैं पॉपिंस नाम का कोई भी यहाँ पे Font install नहीं है। या फिर आप कोई भी Font install करना चाहते हैं अपने Photoshop में, तो सो भी तरीका से आप Follow करके अपने लैपटॉप में Font को इंस्टॉल कर सकते हैं। या फिर आप अगर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो सेम ही तरीका को Follow करके आप Font को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइज आपको Font को डाउनलोड करना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी Font को डाउनलोड कर रखा है। इसके अंदर बहुत सारे पॉपिंस नाम का Font है, पॉपिंस मीडियम है, पॉपिंस लाइट है, पॉपिंस इटालिक है। तो इसी तरीके का भी जो भी Font install करना चाहते हैं आप गूगल में सिंपली सर्च करें, for example Poppins font download. तो इस तरीके से सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे वेबसाइट आएंगे, तो वहाँ पे विजिट करके आप Font को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपके सामने इस तरीके का एक फाइल आएगा। तो अभी हम एग्जाम्पल के लिए पॉपिंस रेगुलर का हम कॉपी करने वाले हैं। और आप विंडोज़ 7 यूज कर रहे हो, विंडोज़ 10 हो या फिर विंडोज़ 11 हो, तो यहाँ पर आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद यहाँ पर आपका अगर लार्ज स्मॉल आइकन सिलेक्ट है तो आप यहाँ से लार्ज आइकन अगर सिलेक्ट है और अगर आपको इधर फॉन्ट नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से व्यू बाय स्मॉल आइकन करेंगे तो इधर आपका फॉन्ट का ऑप्शन दिखने लगेगा। तो इस फॉन्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो भी फॉन्ट आपने कॉपी किया है सिंपली आपको यहाँ पर उसको पेस्ट कर देना है Ctrl+V से। तो देख सकते हैं वो जो पॉपिंस मैंने कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट हो चुका है सक्सेसफुली। और अब हम आपको दिखा देते हैं वो कहाँ पे, देख सकते हैं यहाँ तक वो पॉपिंस रेगुलर मैंने पेस्ट कर दिया है सक्सेसफुली। अब इसको हम कट करते हैं और Photoshop में फिर से हम चलते हैं। अब आप इधर देखेंगे कि आपका पॉपिंस नाम का जो ऑप्शन है वो इधर आपका फॉन्ट लिस्ट में आने लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं पॉपिंस नाम का ये ऑप्शन आ चुका है। तो अब यहाँ से आप पॉपिंस को सिलेक्ट करके आप पॉपिंस फॉन्ट को यहाँ पर यूज कर सकते हैं अपने Photoshop में। तो मुझे उम्मीद है गाइज कि अब आप सीख गए होंगे। इसी तरीके से आप किसी भी फॉन्ट को इंस्टॉल करना चाहते हैं अपने Photoshop में या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में, तो सेम ही तरीका को Follow करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अगर आपको video हेल्पफुल लगा हो तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.